bansuri swaraj the Bharatiya, bansuri swaraj the Bharatiya Janata Party कार्यकर्ता, bansuri swaraj the lawyer, bansuri swaraj the Krishna devotee and bansuri swaraj the daughter.
Bharatiya Janata Party की परिवारवाद की डेफिनेशन क्या है? क्योंकि अगर उनके हिसाब से फैमिली मेंबर्स को पीढ़ियां दर पीढ़ियां टिकट देना परिवारवाद है, तो भारतीय जनता पार्टी में ऐसे ढेरों नाम।
बस क्योंकि मेरी माँ राजनीति में थी, इसका अर्थ ये नहीं है कि राजनीति मेरे लिए निषेध है। arvind kejriwal जी की aam aadmi party की सरकार, जिसके एक विधायक सोमनाथ भारती जी भी हैं, उन्होंने केवल प्रचार प्रसार और भ्रष्टाचार करा है। delhi की जनता बहुत समझदार है, आप देख लीजिएगा, सात की सात सीटें भारतीय जनता पार्टी की झोली में आने वाली हैं। शराब घोटाले में arvind kejriwal जी की व्यक्तिगत भूमिका रही है। ये वो पार्टी है जहां पर माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने एक सार्वजनिक मंच से कहा था कि राम मंदिर बनने पर उनके परिजन बहुत दुखी होंगे। टाइमिंग ऑफ द अरेस्ट पे कोर्ट का ये मानना है कि माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी इस बात से अवगत थे कि लोकसभा के चुनाव जो हैं वो इस पहले चरण में शुरू हो जाएंगे अब मार्च अप्रैल में, और जानबूझ के उन्होंने नौ समन्स का निरादर करा है। इस पूरी की पूरी परिस्थिति का निर्माण स्वयं arvind kejriwal जी ने करा है सिंपैथी फैक्टर के लिए।
तो वो ये कहते हैं कि बीजेपी तानाशाह पार्टी है और असंवैधानिक तरीके से सरकार चला रही है।
मैं कहूंगी aam aadmi party को ऐसा झूठ फैलाना शोभा नहीं देता। मैं सुषमा स्वराज द नेता की बेटी नहीं हूँ, सुषमा स्वराज द मदर की बेटी हूँ। She was a very involved mother and she was my best friend.
कैसा था वो अंतिम दौर?
बहुत ज़्यादा मुश्किल, वो मेरे हाथों में नहीं है। मुझे बस ये लगता है कि कृष्ण उनको चुरा के ले गए। एक बहुत बड़ा चेंज जो ज़रूर आया है कि मुझे लगता है जजेस के समक्ष पेश होना ज़्यादा आसान है बजाय पत्रकारों के।
25 मई को delhi में वोटिंग होनी है। पहले फेज की वोटिंग हो चुकी है, लेकिन delhi में अब माहौल चुनावी गर्मा गर्म हो गया है। और अब चुनाव की बात कर रहे हैं, delhi में हम आज मौजूद हैं और आज हम जिनसे बातचीत करने के लिए आए हैं, भले ही राजनीति में उनका डेब्यू हो, लेकिन वकालत में 15 साल का एक्सपीरियंस है और राजनीति का ज्ञान तो उनकी खून और परवरिश में है। जी हाँ, हम आज बातचीत करने आए हैं देश की दिग्गज दिवंगत नेता सुषमा स्वराज की बेटी और नई delhi से भाजपा की प्रत्याशी bansuri swaraj जी से। मैम, आपको बहुत बहुत स्वागत है ABPLIVE पर।
बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले तो आप बताइए कि आपकी तबीयत कैसी है? You got injured?
जी, अब मैं ठीक हूँ। Thank you. मेरा कॉर्निया इंजर हो गया था, लेकिन वो माइल्ड इंजरी होती है, वो बहत्तर घंटे में ठीक हो गया था।
Okay, all set campaigning के लिए?
पूरा दिख रहा है।
<laughs> पूरा दिख रहा है, सॉलिंग दिख रही है अभी भी एक साइड में।
या, पूरा दिख रहा है।
एनीवेज, अच्छा एक बात बताइए कि आपको पता है you you have become talk of the town, do you realise that आसपास?
अच्छा, I don't, I don't, I don't.
<laughs> you don't? मतलब ऐसे बाहर निकलती हूँ तो एक आपने वर्ड सुना है स्टार किड्स, तो पेप्स आ जाते हैं whenever star kids go around and you got some ma'am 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 some pictures, ऐसा कुछ some change like ever since you have become, you get the life.
जनता के बीच में जा रही हूँ तो वहाँ पर जनता का आशीर्वाद और स्नेह बहुत ज़्यादा मिल रहा है, लेकिन मैं जानती हूँ कि ये मेरे प्रति नहीं है, ये हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता, उनकी जन कल्याणकारी योजनाओं का असर है और उनका जो विकसित भारत का जो विजन है वो जनता के साथ इतना ज़्यादा रेजोनेट कर रहा है कि वो स्नेह और आशीर्वाद बनकर मुझ पर बरस रहा है।
आप bansuri swaraj हैं, ये सब जानते हैं, ठीक है, सुषमा स्वराज की बेटी हैं, तो primary identity is this and you should be proud of it undoubtedly. But bansuri swaraj को आप कैसे डिफाइन करते हैं, क्योंकि अब लोग आपको अपने नेता के रूप में देख रहे हैं, आपको सांसद अगर चुने तो वो bansuri swaraj को क्यों चुने, कैसे डिफाइन करते हैं आप अपने आप को?
So I don't think my primary identity is that I'm that I'm Sushma Swaraj's daughter. I'm very privileged and grateful to God that I'm Sushma Swaraj's daughter. Uh, मैं हमेशा कहती हूँ ज़रूर कोई बहुत अच्छे कर्म करे होंगे या तपस्या करी होगी जो सुषमा स्वराज जैसी अमेजिंग मदर मुझे मिली है। और uh, शुक्रगुजार हूँ भगवान की, क्योंकि आज जो भी हूँ उनके संस्कारों का सार हूँ। मेरे व्यक्तित्व को गढ़ने में उनका बहुत अहम रहा रोल रहा है, हर माँ का होता है। लेकिन जहाँ तक रही बात मेरी आइडेंटिटी की, तो ज़रूर bansuri swaraj द भारतीय, bansuri swaraj the Bharatiya Janata Party कार्यकर्ता, bansuri swaraj the lawyer, bansuri swaraj the Krishna devotee and bansuri swaraj the daughter. ये भी एक अहम हिस्सा है मेरी शख्सियत का। और रही बात कि जनता मुझे क्यों चुने, तो देखिए मैं बहुत विनम्रता से कहूंगी, ये इत्तेफाक की बात है कि ये टिकट bansuri swaraj को मिला है। आप मुझे किसी भी नाम से पुकारिए, मैं हूं कमल का फूल। और ये टिकट अकेला bansuri swaraj का नहीं है, ये हर भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता का टिकट है। और इस मुहिम में, इस लोकतंत्र के महायज्ञ में मैं अकेली यजमान के रूप में नहीं बैठी हूँ, मेरे साथ मेरी पूरी पार्टी बैठी है, मेरे पूरे संगठन की श-, की शक्ति साथ बैठी है। और मैंने कहा ना, भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता लोकतंत्र के इस महायज्ञ में मेरे साथ यजमान की भूमिका निभा रहा है।
हम्म, आप लॉयर हैं, आपकी लाइफ हमेशा बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलने वाली रही होगी, एक एक चीज़ फैक्ट्स पर। तो अभी जब आप नेता बन गए हैं, बहुत सारे इंटरव्यूज आप दे रहे हैं, तो बहुत पॉलिटिकली करेक्ट होना पड़ता है, सोच समझ के बोलना पड़ता है।
मुझे लगता है जब आप वकील होते हो आप तब भी बहुत ज़्यादा सोच समझ के बोलते हो, और मेरी मेरी पर्सनालिटी में सोच समझ कर बोलना है। I don't speak off the cuff generally. So इत-, बस एक, एक बहुत बड़ा चेंज जो ज़रूर आया है कि मुझे लगता है जजेस के समक्ष पेश होना ज़्यादा आसान है बजाय पत्रकारों के।
<laughs> नहीं, I am trying to be softer, I want to know more bansuri swaraj के बारे में। मुझे पता है कि बहुत सारे टिपिकल क्वेश्चंस ही आजकल आपसे पूछे जा रहे होंगे, बट, uh, बिना पूछे तो हम भी नहीं जाएंगे।
नहीं नहीं, पूछिए ना प्लीज।
<laughs> पहला सवाल फिर चुनावी मेरे लिए यही है कि, अ, भारतीय जनता पार्टी की परिवारवाद की डेफिनेशन क्या है? क्योंकि अगर उनके हिसाब से, अ, फैमिली मेंबर्स को पीढ़ियां दर पीढ़ियां टिकट देना परिवारवाद है, तो भारतीय जनता पार्टी में ऐसे ढेरों नाम हैं जिसमें, अ, पीढ़ियां दर पीढ़ियां टिकट मिले हैं। तो बीजेपी की क्या डेफिनेशन है?
बहुत सिंपल डेफिनेशन है, अपना ही उदाहरण ले लेती हूँ। देखिए, बस क्योंकि मेरी माँ राजनीति में थी, इसका अर्थ ये नहीं है कि राजनीति मेरे लिए निषेध है। मुझे भी बराबर का अधिकार है उतना ही स्ट्रगल करने का, उतना ही काम करने का, जैसे कि कोई और कार्यकर्ता पार्टी में जिसके माता-पिता जनप्रतिनिधि नहीं थे। परिवारवाद तुरंत तब हो जाता है या उसका आरोप तब लग सकता है अगर आप एक परिवार के का, ए, आपका एक सरनेम है, आप उस परिवार से आते हैं और आते ही पार्टी में आप नंबर वन के दावेदार बन जाते हैं। आप पार्टी के मुखिया बनेंगे, आप ही मुख्यमंत्री बनेंगे, आप ही प्रधानमंत्री बनेंगे। क्यों? कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, बस ये है कि आप उस परिवार को बिलोंग करते हैं। और इसका जवाब हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने संसद में भी दिया है और कई बार इसकी डेफिनेशन दी है।
क्योंकि आपकी रणभूमि दिल्ली है और आपके जो कॉम्पिटिटर हैं सोमनाथ भारती जी, उनसे भी हमने बातचीत की थी। कई सारे सवाल आम आदमी पार्टी उठाती रही है। उसमें सबसे पहला सवाल ये है कि, अ, अगर मैं पर्टिकुलरली आपके कॉम्पिटिटर की बात करूं तो उनका ये कहना है कि वो तीन बार के विधायक रहे हैं और, अ, जनता को पता है कि उन्होंने क्या काम किया है, arvind kejriwal जी की पार्टी ने क्या काम किया है। तो bansuri swaraj जब ग्राउंड पे जाएंगी तो लोगों को क्या बताएंगी कि मैंने क्या किया है या मैं क्या डिलीवर कर सकती हूँ, उनके साथ वो कैसे कॉम्पीट करेंगे?
चलिए, पहली बात तो पहली बार है जब मैं सोमनाथ भारती जी से किसी बात पे सहमत हूँ। वो विध-, विधायक हैं, ये बात फैक्ट है। अब उन्होंने क्या काम करा है या aam aadmi party ने क्या काम करा है, चलिए उसी को डिस्कस कर लेते हैं। पहले भारतीय जनता पार्टी में श्री नरेंद्र मोदी जी ने जन औषधि केंद्र बनाकर भारत की जनता को और खासकर की दिल्ली की जनता को, यहाँ पर नौ सौ जन औषधि केंद्र हैं, अच्छी गुणवत्ता की सस्ती दवाइयां दी हैं, राइट। aam aadmi party ने मोहल्ला क्लिनिक्स में क्या करा है? स्पूरियस ड्रग्स यानी फर्जी और घटिया गुणवत्ता की दवाइयां बंटवाई। मोहल्ला क्लिनिक्स में ही फर्जी पैथोलॉजिकल टेस्ट हुए जहां पे ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा गोस्ट पेशेंट्स आए, फर्जी मोबाइल फ़ोन नंबर्स पे वो रजिस्टर्ड थे। मोहल्ला क्लिनिक्स की दोबारा बात कर लेते हैं, वहाँ पर आ, ये भी आया सीएजी की रिपोर्ट में कि डॉक्टर्स देख ही नहीं रहे थे पेशेंट्स को, बल्कि एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ देख रहा था।
मोदी सरकार ने भारत की जनता के घर पर नल से जल पहुंचाया, arvind kejriwal जी की सरकार ने जल बोर्ड का घोटाला करा। जब कोविड आया तो मोदी जी ने भारत में वैक्सीन बनवाई, एक नहीं बल्कि दो दो वैक्सीन बनवाई, भारतीयों को जीवन दान दिया, वो वो वैक्सीन मुफ्त लगवाकर। arvind kejriwal जी ने कोविड में अपनी शराब नीति ड्राफ्ट करी या फिर अपना शीश महल बनवाया। तो अगर आप रिपोर्ट कार्ड देख लेते हैं, मोदी की गारंटी सारी गारंटी पूरी होने की गारंटी है। और arvind kejriwal जी की aam aadmi party की सरकार, जिसके एक विधायक सोमनाथ भारती जी भी हैं, उन्होंने केवल प्रचार प्रसार और भ्रष्टाचार करा है। दिल्ली की जनता बहुत समझदार है, आप देख लीजिएगा, सात की सात सीटें भारतीय जनता पार्टी की झोली में आने वाली हैं।
अच्छा, जब दोनों ही पार्टीज बात करती हैं तो बहुत सारे फैक्ट्स क्लेम करती हैं, लेकिन जनता किस पर भरोसा करे? जैसे आपने बोला जल बोर्ड का घोटाला उन्होंने किया, तो वो कह रहे हैं कि हम एलजी से कब से कह रहे हैं लोगों के बिल जीरो कर दीजिए, लेकिन एलजी नहीं कर रही है, बीजेपी गवर्नमेंट नहीं करने दे रही है। जो जितने भी उनके लैब्स पर, मोहल्ला क्लिनिक पर आरोप लगे हैं, वो कह रहे हैं कि भाजपा सरकार इनसिक्योर्ड है इसलिए हमारे ऊपर आरोप लगाती है, कुछ क्लेम नहीं कर पाई। delhi liquor policy केस हुआ, उसमें अभी तक कुछ साबित नहीं कर पाई, ठोस सबूत नहीं है, लेकिन सिर्फ आरोप लगाने का काम करती है भारतीय जनता पार्टी। तो जनता कैसे डिसाइड करेगी कि कौन मेरा नेता है जो सही बोल रहा है, सही बात कह रहा है?
जनता को कोर्ट पर विश्वास करना चाहिए। शराब घोटाले का आपने जिक्र करा, उसको उदाहरण के तौर पर ले लेते हैं। अभी हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट की एक जजमेंट आई है, वो पिटिशन माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने लगाई थी और वो पिटिशन बेल की पिटिशन नहीं थी। उन्होंने ये बोला था कि मेरी जो अरेस्ट है वो इलीगल है, इस पे उन्होंने वो पिटिशन लगाई थी। यानी कोर्ट को एक एक सबूत देखना अनिवार्य था और एक एक सबूत पर टिप्पणी करना अनिवार्य था, तभी तो आप बोलेंगे कि अरेस्ट लीगल थी या इलीगल थी। वो ऑर्डर उठाकर देख लीजिएगा, उस ऑर्डर में दो बातें बहुत स्पष्ट कर दी गई हैं। नंबर वन, शराब घोटाले में arvind kejriwal जी की व्यक्तिगत भूमिका रही है।
हम्म।
पार्टी के मुखिया होने के कारण उन्होंने किकबैक्स लिए हैं और कोर्ट ने यह भी कहा है कि arvind kejriwal जी की गिरफ्तारी लीगल थी। इससे पहले आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स उठा के देख लीजिए, मनीष सिसोदिया जी की बेल आठ बार रिजेक्ट हुई है, रिव्यू पिटिशन भी रिजेक्ट हुई, फिर क्यूरेटिव पिटिशन भी रिजेक्ट हुई। वहां पर मनीष सिसोदिया जी की बेल ऑर्डर में बोला गया है कि सौ रुपए के किकबैक्स aam aadmi party के लीडर्स ने लिए हैं और वो aam aadmi party की ही गतिविधियों के लिए इस्तेमाल हुआ है। ये जो इतना दोषारोपण कर रहे हैं, झूठ बोल रही है aam aadmi party, असत्य का सहारा ले रही है और जनता को भ्रमित कर रही है। मैं इनसे पूछना चाहती हूँ, आपका भाजपा पे भरोसा नहीं है, ठीक है, इस देश की कचहरी पर तो है। The courts of Bharat are independent, they are not run by any political vendetta.
तो जनता बहुत ज़्यादा समझदार है और इसीलिए आप देखिएगा माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी की क्रेडिबिलिटी इरोड हुई है।
ईडी, सीबीआई पर लगातार सवाल उठाती है aam aadmi party और अब एक उन्होंने नया कैंपेन शुरू किया जेल का जवाब वोट से, जिसमें बार बार ये क्लेम कर रहे हैं कि arvind kejriwal जी को चुनाव से पहले सिर्फ इसलिए जेल में डाला है ताकि वो प्रचार ना कर सके और उनकी पार्टी अच्छा परफॉर्म ना कर सके। क्या कहेंगे?
बिल्कुल गलत कह रहे हैं। ये जो अरेस्ट हुई है माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी की, इन परिस्थितियों को निर्माण के लिए केवल और केवल एक व्यक्ति जिम्मेदार है और वो माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी स्वयं हैं। ईडी का समन तो पिछले वर्ष 2 नवंबर 2023 को आया था, तब पहला समन आया था, तब तो लोकसभा के चुनाव कहीं आसपास भी नहीं थे। आपको याद होगा इन्होंने 9 समन्स का निरादर करा है और इन्होंने जब समन्स का निरादर करा था तब बहुत अजीब अजीब से बहाने बनाए थे। उनमें से एक बहाना तो ये था कि ये 10 दिन की विपासना की वर्कशॉप के लिए जा रहे हैं। ये बार-बार बहुत उद्दंडता से कह रहे थे कि मैं नहीं आऊंगा, समन्स इलीगल हैं, लेकिन इन्होंने एक बार भी कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया। ये जो दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर है जिसका मैं अभी जिक्र कर रही थी, उसमें भी टाइमिंग ऑफ द अरेस्ट पे कोर्ट का ये मानना है कि माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी इस बात से अवगत थे कि लोकसभा के चुनाव जो हैं वो इस पहले चरण में शुरू हो जाएंगे अब मार्च अप्रैल में, और जानबूझ के उन्होंने 9 समन्स का निरादर करा है। इस पूरी की पूरी परिस्थिति को उन्होंने, इसका निर्माण स्वयं arvind kejriwal जी ने करा है सिंपैथी फैक्टर के लिए।
आप aam aadmi party के किसी भी नेता का बयान सुनेंगी तो वो ये कहते हैं कि बीजेपी तानाशाह पार्टी है और असंवैधानिक तरीके से सरकार चला रही है। तो उनका ये क्लेम है कि वो चाहते हैं कि कोई भी ऑपोजिशन उनके अगेंस्ट खड़ा ना हो, ये बीजेपी ऐसा करने की कोशिश कर रही है। आप किसी भी aam aadmi party के नेता का बयान सुनेंगे तो आप जरूर देखेंगे, क्या कहेंगे इस पर?
मैं कहूँगी aam aadmi party को ऐसा झूठ फैलाना शोभा नहीं देता। आप भूल गई, जैसे ही इनकी सरकार आई पंजाब में, वो पहली बार इनके नियंत्रण में पुलिस आई। इन्होंने क्या किया, पंजाब पुलिस को भेजा कुमार विश्वास जी का दरवाजा खटखटाने। इन्होंने पंजाब पुलिस का मिसयूज करा और हमारे नेता तेजिंदर सिंह बग्गा जी को अरेस्ट करने के लिए दिल्ली में पंजाब पुलिस को भेजा। आप ही के प्रोफेशन की एक साथी भावना सूद जी को शीश महल का घोटाला रिपोर्ट करने पे aam aadmi party ने पंजाब पुलिस का मिसयूज करा और उनको अरेस्ट करा। कोर्ट ने बाद में बोला ये अरेस्ट इलीगल है।
एक और पत्रकारों की टोली को aam aadmi party ने विधानसभा में घुसने से मना कर दिया, जबकि ये जानते कि विधानसभा इनकी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। ये होते हैं लक्षण तानाशाही का। They are trying to muzzle the media. That is symptomatic of them being dictatorial. रही बात भारतीय जनता पार्टी की, आप जानती हैं ना कि देश में अगर हम बैठ के ऐसे बात कर रहे हैं, आप ये सवाल मुझसे पूछ रही हैं, मैं जवाब दे रही हूँ, लोकतंत्र पूरी तरह बिल्कुल सुरक्षित है।
बिल्कुल। अच्छा, हम चुनाव की तरफ बहुत चले गए, तो वापस आते हैं थोड़ा सा bansuri swaraj जी की लाइफ में।
प्लीज कॉफी लीजिए।
Thank you so much. आपका बचपन कैसा रहा? राजनीतिक परिवार में बचपन कैसा होता है?
राजनीतिक परिवार नहीं था, सिर्फ एक परिवार था। मैं सुषमा स्वराज द नेता की बेटी नहीं हूँ, मैं स्वराज कौशल द गवर्नर की बेटी नहीं हूँ, मैं सुषमा स्वराज द मदर की बेटी हूँ, स्वराज कौशल द फादर की बेटी हूँ। और मेरा बचपन भगवान की दया से बहुत खुशहाल गया, बहुत ही ज़्यादा खुशहाल गया। मैं दादी नानी के हाथों से पाला हुआ बच्चा हूँ। मैं वो हूँ जिसे कभी भी माँ का अभाव नहीं लगा। मेरी माँ हमेशा मेरे लिए उपलब्ध थी। कोई ऐसा, मैं कहूँगी, कोई ऐसा फाउंडर्स डे नहीं था जो माँ ने जाके सफ़र नहीं करा। मैं चाहे स्टेज पे संतरा बनी, उन्होंने वो सफ़र करा, पेड़ बनी, उन्होंने वो सफ़र करा। जितने भी मैं एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा थी, चाहे वो श्लोक गायन प्रतियोगिता हो, चाहे वो अ, संस्कृत की पोइट्री रेसिटेशन हो, बैठकर एक एक चीज़ कंठस्थ कराना, एक एक चीज़ सिखाना। She was a very involved mother and she was my best friend.
आ, क्योंकि हम उनकी बात करें, देश के लिए बहुत बड़ी क्षति रही उनका जाना, और it was heart attack and sudden thing. आप लास्ट फेज में उनके साथ रहीं, कैसा था वो अंतिम दौर?
बहुत ज़्यादा मुश्किल, वो मेरे हाथों में गई हैं। बस इसी बात में सांत्वना लेती हूँ कि उस दिन वो बहुत खुश थी। और अ, मैंने अब रीज़न ढूंढना बंद कर दिया है। मुझे बस ये लगता है कि कृष्ण उनको चुरा के ले गए।
क्या आपसे लास्ट बातचीत उनकी हुई होगी?
That is between her and me.
Okay. कोई ऐसी मेमोरी जो सोवेनियर की तरह आपके पास रह गई होगी, ये मेरे दिल के बहुत करीब है?
ओ, सारी बातें मेरे दिल के बहुत करीब है, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, वो अपने वचन की बहुत पक्की थी, बहुत ज़्यादा पक्की थी। मुझे याद है हम लोग स्कूल में थे, काफ़ी छोटे थे, और अ, मेरी स्कूल फ्रेंड्स आई हुई थी नाइट स्टे के लिए, और उन्होंने मुझे कहा था कि तुम लोग डिनर खा लो, डिज़र्ट साथ खाएंगे, और पूछा था कि क्या चाहिए, तो मैंने कहा था आइसक्रीम। हम सब बच्चे थे, अम, और स्कूल में आपको पता है ना, आपके फ्रेंड्स भी आपके माँ बाप के बच्चे बन जाते हैं। So we were a group of about four और फाइव किड्स, पाँच छः लड़कियों का फ्रेंड्स का ग्रुप था। और मुझे याद है माँ एक मीटिंग में थी, बहुत लेट हो गई थी, रात के बारह बज गए थे। हम बच्चे सो गए ये सोच के कि अब थोड़ी कहाँ, अब कहाँ आएगी आइसक्रीम, अब तो मम्मा सुबह आएंगी।
रात को रुककर इंडिया गेट पे जाकर मतलब आइसक्रीम्स लेकर आई, रात को सवा बारह बजे आकर हम सब बच्चों को जगाया, बिस्तर में बैठ के हम सबने माँ के साथ आइसक्रीम खाई। I am telling you, she was a wonderful mother.
Okay, uh, जब हम उन्हें देखते थे लोकसभा में, अभी भी हम उनके भाषण सुनते हैं, तो, uh, she was such a bold person. She strict at home?
No, not at all, not at all.
<laughs>
She was a very feisty and a very fiery leader, but not a strict mother at all. मैंने कहा ना, मेरे सुख दुख की साथिन थी। She was my best friend. मुझे I don't remember hardly कभी मार पड़ी, नेवर।
ओके, अच्छा, आई डोंट थिंक सो आजकल की जनरेशन को ही लगता होगा, you know, her persona is, uh, जब वो बोलती थी तो शायद माइक की जरूरत ना पड़े, she was that bold and
नहीं नहीं, she was very bold, she was fearless. But मैं I am telling you, Sushma Swaraj the mother was very different. मुझे लगता था इतनी ज़्यादा इन्वेस्टेड थी ना कि उनकी डिसअपॉइंटमेंट ज़्यादा असरदार थी। अगर आपको ये लगता था कि ये करके आपकी माँ आप में निराश होगी, आप फिर शैतानी नहीं करते थे। डांट की भी ज़रूरत हार्डली पड़ती थी। She was not strict at all.
अच्छा, do you read comments on your social media, Twitter Twitter पर कभी?
Earlier I used to, these days I don't get the time.
Okay.
Should I?
<laughs> Maybe you'll find some good suggestions. You can try, but not always.
Okay, okay. I'll be very honest, आजकल बहुत ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं मिल रहा बिकॉज कैंपेन में हूँ, but some earlier I used to. And अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है तो मेरी टीम मेरे कानों तक बताई देती है, उस पर हम अमल ज़रूर करते हैं।
जब आप कैंपेनिंग में उतरेंगी, क्या मुद्दे होंगे और, अ, क्या लास्ट फेजेस की अभी तैयारी, चुनाव शुरू हो चुका है, क्या आखिरी तैयारी है, क्या आप लोगों को कन्वे करना चाहते हैं and the message you want to give to?
So campaign में तो मैं उतर चुकी हूँ, मैं दो मार्च से ही कैंपेन में उतर चुकी हूँ। रही बात uh, मुद्दों की, तो देखिए बहुत सकारात्मक कैंपेन है। दस साल का मोदी जी की uh, एक रिपोर्ट कार्ड है, मोदी जी की गारंटी का एक रिपोर्ट कार्ड है। वचन पूर्ति की पराकाष्ठा है Narendra Modi. He is the epitome of promise fulfilment. सारे जो एक दशक तक काम करे गए हैं वो लेके जा रहे हैं, और अब तो हमारा विकसित भारत का संकल्प पत्र आ गया है। जरा आप देखिए, it's a revolutionary manifesto. We are talking about infrastructure development on a social infrastructure level, on a digital infrastructure level, and on a physical infrastructure level. We're talking about leveraging technology. We're talking about Namo Drone Didi. We're talking about पहले उज्ज्वला गैस सिलेंडर्स से जाती थी, अब हम लोग गैस घरों तक पाइपलाइन से पहुंचाने की बात कर रहे हैं। पीएम स्वनिधि जैसी जन कल्याणकारी योजनाओं को रूरल एरियाज में, गांवों तक, कस्बों तक ले जाने की बात कर रहे हैं। So I think the manifesto is something that is going to really ring and resonate with the people of, uh, of the entire country and especially of uh, people of Delhi.
एक क्वेश्चन मैंने स्किप कर दिया, आपने मैनिफेस्टो की बात की तो मुझे याद आया कि aam aadmi party ने इंट्रोड्यूस कर दिया है राम राज्य की बात करना। पहले डोमिनेटिंगली सिर्फ बीजेपी राम राज्य की बात करती थी, अभी आप देखिए उनके सारे प्रचार में, प्रसार में वो बजट भी उन्होंने पेश किया दिल्ली का, तो राम राज्य की बात की। तो do you think they are adopting it या कैसे आप इसे देखते हैं?
ये वो पार्टी है जहां पर माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने एक सार्वजनिक मंच से कहा था कि राम मंदिर बनने पर उनके परिजन बहुत दुखी होंगे। खुद माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी वो राम मंदिर के विरोध में थे। अब पूरा का पूरा भारत इतना राममय हो गया है नरेंद्र मोदी जी के आवाहन पर कि अब ये राम राज्य को ऐसे मिसयूज कर रहे हैं। देखिए, 10 साल इनको सत्ता में मिले हैं, इन्होंने दिल्ली में एक नया अस्पताल नहीं बनाया, एक नया स्कूल नहीं बनाया। जितने डिपार्टमेंट्स इनके नीचे थे सब में घोटाले हैं, चाहे शीश महल का घोटाला हो, पैनिक बटन का घोटाला हो, शराब घोटाला हो, अ, फर्जी दवाइयों का घोटाला हो, फर्जी पैथोलॉजिकल टेस्ट का घोटाला हो, एक इतनी लंबी श्रृंखला अ, बन गई है। ये वो पार्टी है जो अंबेडकर जी का आवाहन करती थी, पे बैक टू सोसाइटी बोलती थी, लेकिन आजकल aam aadmi party केवल किक बैक टू सेल्फ की पार्टी बन के रह गई है। इसलिए राम राज्य का आवाहन करना इन्हें शायद शोभा नहीं देता।
So we are ending the conversation here. Thank you so much ma'am for joining us. तो आप सुन रहे थे bansuri swaraj जी को नई दिल्ली से, भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी हैं। तो आप क्या सजेशंस दे रहे हैं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। देखते रहिए ABPLIVE।